एक रानी लक्षमी बाई थी जिन्होंने अपनी जासी देने से साफ इंकार कर दिया और एक हमारी लक्षमी है भाग्या लक्षमी जिसने अपने पती को देने से त्यागने से साफ इंकार कर दिया है जिस भी शेफ ने की खाना बनाया ना वो कमार का शेफ है जासी की रानी क्योंकि अब ये लक्ष्मी बोलती भी है गुर्राती भी है और सामने वाले की छुट्टी भी करती है अब क्या है ना वो समझ गई है कि अगर अपने पती को हासिल करना है तो सीधे बन कर कुछ नहीं होगा थोड़ा सा तो उल्टा बनना ही पड़ेगा सो देखिये वो बन गई है सुबह सुबह जब लक्ष्मी और बाओ जी के बीच अच्छी खासी लंबी चौड़ी बहस बाजी हो गई उसके बाद रिशी सीधे ओफिस आ गया और खाने के टाइम पे वो खाना खाने बैट गया खाना इतना स्वादिस्ट है के भाई वो तो अपनी उंगलिया ही चाटते रह गया यहां तक की मलिश का भी आई लंच पर रिशी को जॉइन करने के लिए भई क्या बात है इतना लजीज खाना तो उसने कभी नहीं खाया है अब जब हीरो यहां होगा तो उसकी हीरोईन को भी तो पीचे पीचे आना होगा फिर क्या वो देखिए लक्षमी भी आई और लक्षमी के सामने मलिशका ने ताना मारा के भई कहा है तुम्हारा घर का खाना अब इतने में ऑफिस के शेफ को भी बुला लिया गया शेफ को ये बोलने के लिए कि तुमने ये बहुत अच्छा खाना बनाया है अब शेफ ने जो कहा वो सुनकर इस सब के होश उड़ गए अब के खाने की शेफ ये तुमने बहुत टेस्टी है और रिषी शेफ का फैन और खाना शेफ ने बनाया है या लक्षमी ने बनाया है या मैं ने बनाया है ये खाना जिसकी तारीफ करते करते रिषी नहीं ठक रहा है वो खाना दरसल लक्षमी ने बनाया है अब भी देखो जो करने वाला होता है न वो ऐसे ही चप चाप में करकर चला जाता है लक्षमी उन में से ही है लेकिन रिषी आप ये अभी नहीं समझोगे जब मलिश्का के चक्कर से आपको लक्षमी बाहर खीच कर निकालेगी न है तब आपको सब समझा जाएगा मुंबै से मेगा थदानी के साथ एबिपी न्यूस रिपोर्ट एबिपी न्यूस आपको रखे आगे